Nta Ugc Net यानी Nimi G Net app, complete study notes, live mock test for paper first and second, old year question paper 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक for paper first and second. Download it on Google Play Store, link given in video description box.
Subscribe कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G Net पर। हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi ji net पर। दोस्तों आज हम Mathematical Reasoning के अंदर नंबर सीरीज़ शुरू करने वाले हैं। नंबर सीरीज़ के क्वेश्चन करने से पहले दोस्तों हमें इसके कुछ बेसिक पैटर्न है वो हमें पता होना चाहिए, कुछ बेसिक टिप्स है वो हमें पता होना चाहिए। अगर वो हमें पता चल जाते हैं तो हम बहुत ही आसानी से ये क्वेश्चन कर सकते हैं। और UGC NET के अंदर बिल्कुल नॉर्मल क्वेश्चन आते हैं, अगर हम थोड़ा सा ध्यान दें तो बिल्कुल आसानी से सभी के सभी क्वेश्चन बिल्कुल राइट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।
चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं basic pattern of number series. देखिए हमारे क्वेश्चन पेपर में काफ़ी तरह की नंबर सीरीज़ आती है, हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसके अंदर क्या होगा। आपने देखा होगा कि किसी के अंदर बढ़ते क्रम में होता है, किसी के अंदर घटते क्रम में होता है और किसी के अंदर मिक्स मिक्स नंबर दिए हुए होते हैं, तो हमें पता नहीं चलता। तो हम एक एक स्टेप देखते हैं और उसमें देखते हैं कि किस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं। अब देखिए जो सबसे पहली जो नंबर सीरीज़ है दोस्तों वो हम कह सकते हैं कि प्राइम नंबर की सीरीज़ आ सकती है। प्राइम नंबर के अंदर क्या होता है दोस्तों, जो केवल और केवल खुद से भाग होता हो और या फिर एक से डिवाइड होता हो उसे हम कहते हैं प्राइम नंबर कहते हैं। जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है एक, एक दो तीन पाँच सात, ये देखना आप, ये एक तो खुद से डिवाइड हो रहे हैं और दूसरा एक से डिवाइड हो रहे हैं। तो अगला जो नंबर आएगा दोस्तों वो हमारा क्या आएगा, एक तीन पाँच सात, फिर क्या आएगा दोस्तों ग्यारह आएगा, ग्यारह, ना कि नौ, नौ नहीं आएगा दोस्तों, क्योंकि नौ जो है वो तीन से डिवाइड हो रहा है। ठीक है, यानी कि इस तरह का नंबर जो केवल और केवल खुद से और एक से डिवाइड होता है उसे हम कहते हैं प्राइम नंबर कहते हैं। और इसमें दूसरा एग्जाम्पल ये देख सकते हैं, जैसे ग्यारह तेरह सत्रह उन्नीस, ये केवल और केवल खुद से डिवाइड हो रहे हैं और एक से हो रहे हैं, इसके अलावा किसी थर्ड नंबर से डिवाइड नहीं हो रहे। तो इस तरह की नंबर सीरीज़ हमें काफ़ी बार देखने को मिलती है। उसके बाद दोस्तों जो हमारी अगली नंबर सीरीज़ आती है इसके अंदर होता है पैटर्न ऑफ डिफरेंस। इसके अंदर क्या होता है कि पैटर्न, उसके अंदर इस तरह का पैटर्न दिया हुआ होता है कि सभी के अंदर जो डिफरेंस है वो सेम होता है। जैसे कि इसके अंदर हम देखते दोस्तों, देखते दोस्तों हम दो और पाँच के अंदर तीन का डिफरेंस है, आगे फिर पाँच और दस के अंदर पाँच का है, फिर दस और सत्रह के अंदर दोस्तों सात का है, और फिर सत्रह और छब्बीस के अंदर दोस्तों नौ का है। तो आगे हमारा क्या आएगा दोस्तों, यहाँ पे इसमें देखिए दोस्तों, इसमें कितने का डिफरेंस है, दो दो का है। तीन देखिए दोस्तों, तीन पाँच सात नौ, इनके अंदर कितने कितने का डिफरेंस है, दो दो का डिफरेंस है। तो जब हम नौ के अंदर दो ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, ग्यारह यहाँ पे हो जाएगा। और ये जो ग्यारह है दोस्तों, ये ग्यारह हमें छब्बीस के अंदर ऐड करना है, और छब्बीस के अंदर जब इसको ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, थर्टी सेवन इसका आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से भी इसके अंदर पैटर्न होता है, वो हमें समझने की ज़रूरत है। और ये दोस्तों यहाँ पे माइनस के अंदर भी हो सकता है, यानी कि शुरू के अंदर छब्बीस, फिर सत्रह, फिर दस, इस तरह से भी ये पैटर्न हो सकता है। और आगे देखते हैं दोस्तों, आगे हमारे पास स्क्वायर और क्यूब। स्क्वायर का मतलब क्या होता है दोस्तों, आ, किसी भी नंबर की पावर टू, ठीक, और किसी भी नंबर की पावर जब थ्री होती है तो उसे हम क्यूब कहते हैं। ये हमने छोटी क्लासों में पढ़ा हुआ है। अब देखिए इसके अंदर जो सबसे पहला एग्जाम्पल है उसके अंदर देखते हैं कि इसमें दिया है एक चार नौ सोलह पच्चीस। इसके अंदर आप देखना कि एक जो है वो एक की पावर एक हो गया, फिर आगे है दो की पावर दो, तीन की पावर टू, फिर चार की पावर टू। अब इसमें देखिए दोस्तों, एक की पावर एक हो गया, दो की पावर चार, तीन की पावर नौ, चार की पावर सोलह और पाँच की पावर पच्चीस, छः की पावर छत्तीस हो गया। तो यहाँ पे जो ये दिया हुआ है खाली, यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, यहाँ पे आएगा हमारा सेवन की पावर टू, यानी कि सत्तू सत्तू उनचास। यानी कि यहाँ पे हमने देखा एक दो तीन चार पाँच की पावर होती हुई जा रही है, तो यहाँ पे क्या आएगा, सात की पावर यहाँ पे आ जाएगा, सत्तू सत्तू उनचास इसका आंसर आ जाएगा। इस तरह से हम बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। और आगे देखिए दोस्तों, आगे जो ये, ये जो हमारा एग्जाम्पल है इसके अंदर देखो दोस्तों, इसके अंदर आप ध्यान से देखना, इसके अंदर क्या है कि एक है, एक की पावर इन्होंने थ्री दे दी, फिर है टू की पावर थ्री दे दी, और फिर है थ्री की पावर थ्री दे दी। अब ये सभी हम करके देखते हैं दोस्तों, चार की पावर थ्री। अब देखिए एक की पावर थ्री क्या होता है, एक होता है, दो की पावर तीन कितना होता है दोस्तों, नौ होता है, फिर तीन की पावर तीन क्या कितना होता है, सत्ताईस होता है, फिर चार की पावर थ्री कितना होता है दोस्तों, चौंसठ होता है, और फिर इसने ये जो पच्चीस एक सौ पच्चीस है, ये पाँच की पावर थ्री दोस्तों ये एक सौ पच्चीस हो जाएगा। और यहाँ पे आगे जो नंबर आएगा वो क्या आएगा दोस्तों, छः की पावर थ्री आएगा। छः की पावर थ्री कितना होता है दोस्तों, दो सौ सोलह इसका आंसर होता है। तो यहाँ पे इसका दो सौ सोलह आंसर आएगा। तो इस तरह से भी हमें देखना है। और एक चीज़ और दोस्तों, यहाँ पे हमें कैसे पता चलेगा कि इसके अंदर पावर करनी है या प्लस करना है या क्या करना है। सबसे पहले हमें ये देखना है दोस्तों, ये जो नंबर सीरीज़ हमें दी हुई है, ये हमें ये देखना कि ये कंटिन्यूसली बढ़ रही है या घट रही है, क्या हो रहा है। अब इन दोनों में आप देख लेना दोस्तों, ये कंटिन्यूसली बढ़ती हुई जा रही है, कोई भी नंबर पिछले नंबर से कम नहीं है, ज़्यादा ही है। जब ये देखिए यहाँ पे बढ़ता हुआ जा रहा है एक चार नौ सोलह पच्चीस छत्तीस और फिर चौंसठ है यहाँ पे, तो इसका मतलब क्या है, इसमें प्लस हो रहा है या फिर मल्टीप्लाई हो रहा है या फिर इसका स्क्वायर या क्यूब हो रहा है। ये इन चार चीज़ों में से एक चीज़ होगी, या तो प्लस होगा इनके अंदर या फिर मल्टीप्लाई गुना होगा किसी नंबर से, या फिर इसका स्क्वायर होगा या फिर इसका क्यूब होगा। ये चीज़ हमें देखना है इसके अंदर। और आगे देखते हैं दोस्तों आगे किस तरह से है पैटर्न। अब देखिए पैटर्न इन अल्टरनेट नंबर। अब देखिए इसके अंदर क्या होता है कि पीछे हमने जो देखा था जो पैटर्न है वो नेक्स्ट नंबर से ही जुड़ता हुआ जा रहा है इस तरीके से, लेकिन इसके अंदर क्या होता है दोस्तों, पैटर्न इन अल्टरनेट नंबर यानी कि एक नंबर का तीसरे नंबर से जो रिश्ता हो सकता है। अब देखिए इसके अंदर हम देखने की कोशिश करते हैं, ये देखिए ध्यान से देखिए इसके अंदर क्या है कि जो हमारे नंबर है वो बढ़ नहीं रहे। ये देखिए इसके अंदर यहाँ से दो से नौ हो गया, नौ से फिर पाँच हो गया, यानी कि पहले प्लस हुआ फिर माइनस हुआ, फिर माइनस हो गया, फिर प्लस हो गया, फिर प्लस हो गया और फिर माइनस हो गया, यानी कि एक बार प्लस हो रहा है एक बार माइनस हो रहा है, प्लस माइनस प्लस माइनस इस तरीके से चल रहा है। इस तरह की सिचुएशन हो तो हमें क्या करना है दोस्तों, हमें एक नंबर का थ्री नंबर से रिलेशन देखना है क्या है। अब देखिए इसके अंदर हम करके देखते हैं, दो और पाँच के अंदर डिफरेंस देखिए दोस्तों कितने का है, तीन का है। और फिर पाँच और आठ के अंदर देखिए तीन का है, और फिर आठ और ग्यारह के अंदर देखिए तीन का है, ठीक है। तो अब जो अगला जो नंबर आएगा दोस्तों, यहाँ पे जो नंबर आएगा, ये एक नंबर छोड़ देते तो यहाँ पे क्या नंबर आएगा, वो आया ग्यारह के अंदर तीन ऐड कर दीजिए, कितना आएगा फोर्टीन, यानी कि चौदह इसका नंबर आ जाएगा। तो इस तरह से हम बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। अब अगला पैटर्न आता है दोस्तों हमारे पास ओड वन। ओड वन के अंदर क्या होता है दोस्तों, एक नंबर हमें गलत दिया हुआ होता है, वो हमें पहचानना होता है कि कौन सा नंबर इन्होंने गलत दिया है। जैसे कि यहाँ पे इसमें एग्जांपल देखते हैं, यहाँ पे आप देखो तीन पाँच ग्यारह सत्रह इक्कीस। अब ये देखिए दोस्तों इसके अंदर क्या डिफरेंस हो सकता है। इसके अंदर देखो दोस्तों क्या डिफरेंस हो सकता है। इसके अंदर एक तो हमारा चौदह जो नंबर है ये दो सत्ते चौदह से डिवाइड हो रहा है, और एक हमारा इक्कीस। इन दो नंबर को छोड़ के देखिए दोस्तों, एक तो चौदह को एक इक्कीस को हम छोड़ देते हैं तो और जितने भी नंबर है जैसे तीन पाँच ग्यारह सत्रह, ये केवल और केवल अपने आप से डिवाइड हो रहे हैं और एक से डिवाइड हो रहे हैं। जो मैंने प्राइम नंबर की बात की थी आपसे सबसे पहले जो बात की थी, तो इन दो नंबर को छोड़ के और जितने भी नंबर हैं वो हमारे प्राइम नंबर है और ये हमारे प्राइम नंबर नहीं है। तो इस तरह से हमें कई बार पूछ लिया जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा गलत है।
आगे दोस्तों हमारे पास पैटर्न इन एडजेसेंट नंबर, इसके अंदर क्या होता है दोस्तों हम देखते हैं। देखिए अब इसमें एग्जाम्पल देखते हैं दोस्तों। देखिए इस एग्जाम्पल में क्या दिया हुआ है कि पहले तीन छः अठारह बहत्तर दिया है, तो इसे थोड़ा सा हम समझने की कोशिश करते हैं। देखिए तीन और छः के अंदर क्या रिलेशन है, तीन गुना में दो यानी कि छः आ गया। फिर क्या है, छः का अठारह आ रहा है तो इसका क्या आएगा, छः तिया अट्ठारह आ गया। फिर है दोस्तों हमारे पास अट्ठारह और यहाँ पे कितना है बहत्तर, अठारह चौके बहत्तर। यहाँ पे देखिए दोस्तों पहले दो से गुना, फिर तीन से गुना, फिर चार से गुना। जो पिछले वाला है उस पिछले वाला जो नंबर है उसको दो से तीन से चार से इस तरह से मल्टीप्लाई होता हुआ आ रहा है। तो अब हमारा यहाँ पे जो सीरीज आएगी वो क्या आएगी दोस्तों, बहत्तर को हमें पाँच से मल्टीप्लाई करना है। बहत्तर को पाँच से मल्टीप्लाई करने पे जो हमारा यहाँ पे आंसर आएगा वो यहाँ पे हमारा आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से बिल्कुल आसानी से आप क्वेश्चन कर सकते हैं। और आगे दोस्तों हमारे पास कॉम्प्लेक्स नंबर सीरीज़। अब देखिए कॉम्प्लेक्स नंबर सीरीज़ जैसे नाम से पता चल रहा है कि ये उलझी हुई थोड़ी सी सीरीज़ हो सकती है। अब इसे समझने की हम कोशिश करते हैं। अब देखिए इसके अंदर क्या है, यहाँ पे सबसे पहले इन दोनों में देखते हैं डिफरेंस कितना है। इन दोनों के अंदर डिफरेंस है हमारा एक का, फिर पाँच और सात के अंदर है दोस्तों दो का, फिर सात और दस के अंदर है तीन का, फिर दस और चौदह के अंदर है दोस्तों चार का। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि एक दो तीन चार का डिफरेंस आ रहा है। तो अगला क्या डिफरेंस होगा दोस्तों, वो हमारा होगा पाँच का, यानी कि चौदह के अंदर जब हम पाँच ऐड करेंगे तो यहाँ पे उन्नीस आ जाएगा। तो इसकी जो नेक्स्ट सीरीज होगी दोस्तों वो हमारी होगी उन्नीस होगी। और उसके बाद है दोस्तों हमारे पास यूजिंग टू और मोर बेसिक अर्थमेटिक फंक्शन। अब देखिए कई सीरीज़ ऐसी हो सकती है जिसके अंदर एक या एक से ज़्यादा दो फंक्शन भी उसके अंदर लग सकते हैं। अब देखिए इसे हम समझने की कोशिश करते हैं। अब देखिए इसका एग्जाम्पल देखते हैं दोस्तों। यहाँ पे सबसे पहले देखिए तीन और पाँच के अंदर कितने का डिफरेंस है दोस्तों, यहाँ पे दो का डिफरेंस है। और फिर यहाँ पे देखिए पाँच और दस के अंदर कितने का है, पाँच का है। फिर दस और दो के अंदर है दोस्तों दो का, ठीक है। और फिर बारह और चौबीस के अंदर है दोस्तों बारह का। तो यहाँ पे हमें कुछ अच्छा पैटर्न दिखाई नहीं दे रहा कि क्या पैटर्न बन रहा है, लेकिन आप ध्यान से देखोगे दोस्तों तो इसमें एक पैटर्न बनता हुआ नज़र आ रहा है। ये देखिए इन दोनों नंबर के अंदर कितने का है, दो का डिफरेंस है। फिर इन दोनों के अंदर कितने का दोस्तों, दो का डिफरेंस है। तो आगे जो हमारी सीरीज़ आएगी उसके अंदर भी दो का डिफरेंस होगा। तो अगली जो सीरीज़ होगी दोस्तों उसके अंदर क्या होगा, चौबीस प्लस में दो यानी कि छब्बीस। यहाँ पे अगर हम छब्बीस लिख देते, देखिए जैसे यहाँ पे हमने छब्बीस लिख दिया। अब देखिए दोस्तों इन दोनों के अंदर दो का डिफरेंस हो गया, इन दोनों के अंदर दो का डिफरेंस हो गया और इन दोनों के अंदर दो का डिफरेंस हो गया। तो इस तरह से ये जो हमारी सीरीज़ है पूरी तरह से बन रही है।
दोस्तों एक चीज़ मैं यहाँ पे आपको बता दूँ कि कई दोस्त ये सोच सकते हैं कि ये जो पैटर्न है ये तो बहुत आसान आसान पैटर्न है। तो ugc net के अंदर जो पैटर्न आते हैं दोस्तों वो आसान पैटर्न आते हैं, इतने ज़्यादा मुश्किल या कठिन पैटर्न नहीं आते। इसके अलावा भी कई तरह के पैटर्न हो सकते हैं, मुझे पता है अनेक अन्य एग्ज़ाम में आते हैं, लेकिन हमें यहाँ पे बेसिक करने की ज़रूरत है। और दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।